अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken Afghani Fry की रेसिपी, जिसे बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बहुत जल्दी ये तैयार हो जाती है, बहुत ही कम सामान के साथ, और इसका टेस्ट भी लाजवाब होता है। तो एक बार आप इस रेसिपी को मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने 500 grm chicken लिया है, उसे अच्छी तरह से धो के एक छन्नी में रख दिया था और मैंने इसमें कट्स लगा लिए हैं चिकन में। छन्नी में इसलिए रखा है ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। उसके बाद मैंने एक बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर दिया। इसमें मैंने पाँच चम्मच भर के दही का डाला है। ना खट्टी ना मीठी, प्लेन दही लेना है। फिर पाँच चम्मच मैंने इसमें fresh cream डाला है। अगर आपके पास fresh cream ना हो तो आप दूध की मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जितना दही लिया है उतना ही fresh cream भी लेना है। उसके बाद मैंने इसमें दो चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया था। आधा चम्मच garam masala powder डाल दिया है मैंने इसमें। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाला है। छः से सात हरी मिर्च को मैंने दरदरा पीस लिया था, उसे डाल दिया है। आप तीखा कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद मैंने एक चम्मच भर के kasuri methi को हाथ से क्रश करके इस तरह से डाल दिया इसमें। एक चम्मच chaat masala डाला है। नमक मैंने इसमें बिल्कुल थोड़ा सा डाला था। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला देंगे। इसमें आधा नींबू का रस डाल देना है। फिर से इसे मिला लेना है अच्छी तरह से और इसे ढक के आधे घंटे के लिए रख देना है। जब आधा घंटा हो जाए तो इसे फिर से एक बार मिक्स कर लेना है। अब मैंने एक फ्राई पैन ले लिया है, उसमें मैंने दो चम्मच के करीब तेल डाल दिया है। जब तेल गरम हो जाए तो उसमें चिकन को जो हमने मैरिनेट करके रखा था उसे डाल देंगे। सारे चिकन को फ्राई पैन में एडजस्ट कर लेना है। ठीक है, इस तरह से जो एक्स्ट्रा मसाला था मैंने उसे भी डाल दिया है। गैस का फ्लेम फास्ट रखना है और गैस का फ्लेम फास्ट रख के पाँच से छः मिनट एक तरफ पका लेना है। उसके बाद इसे पलट देना है।
पलटने के बाद 10 मिनट के लिए गैस का फ्लेम स्लो करके इसे पका लेना है। तो 10 मिनट हो गए हैं, दही ने पानी छोड़ दिया है। तो गैस का फ्लेम अब फास्ट कर देना है और जो एक्स्ट्रा पानी है इसे हमें सुखा लेना है। इस तरह से अच्छी तरह से इसे चला लेना है। देखिए ये अच्छी तरह से सूख गया है। अब मैंने इसमें एक छोटी सी कटोरी रख दी है, इसमें charcoal रख दिया है इसे स्मोकी फ्लेवर देने के लिए। एक चम्मच तेल डाला है, आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। तो 10 मिनट के लिए इसे छोड़ दिया था। तो अब तैयार है हमारा chicken Afghani Fry, जो खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होता है। मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।